जय हिंद साथियों, आप सभी का इंतजार खत्म हो गया है। देखिए November महीने का जो Part 2 है ये आपके सामने है। पार्ट 1 मैंने कल रात में 9 बजे अपलोड किया था, तो ये जो Part 2 है इसमें भी आपको 100 प्रश्न मिलेंगे और इसके बाद एक और वीडियो आएगा पार्ट 3 का, उसमें भी आपको 100 प्रश्न मिलेंगे। तो टोटल आपके 300 Current Affairs कंप्लीट हो जाएंगे November महीने के, जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं। साथ में इसकी PDF भी मैंने प्रोवाइड कर दी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दी गई है। देखिए मैंने एक नया Teligram Channel बनाया है और उस नए Teligram Channel की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, उसको ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। अब मेरे सारे कंटेंट आपको उसी टेलीग्राम ग्रुप में मिलेंगे, तो उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। और देखिए ये चैनल नया है, चूँकि मैंने पुराने वाले चैनल पे पढ़ाना बंद कर दिया अभी कुछ समय के लिए, तो नए वाले चैनल को Subscribe करके इसको लाइक और मतलब जो वीडियो है इसको लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। बता दीजिएगा बच्चों को कि सर ने एक नया चैनल बनाया है, अब इसी चैनल पे सारे वीडियोज़ मिलेंगे, तो ये काम जरूर कर दीजिएगा। देखिए पिछले वीडियो में हमने प्रश्न संख्या 100 तक कंप्लीट कर लिया था और इस वीडियो में हम 101 से लगाए प्रश्न संख्या 200 तक जो है कंटिन्यू करेंगे। और आपको सभी प्रश्नों के उत्तर कमेंट बॉक्स में बताते चल रहे हैं, क्योंकि आपने डेली Current Affairs सेशन में ये सारे प्रश्न जो है बहुत ही डिटेल में देखा हुआ है, तो अपना स्कोर जरूर बताइएगा। शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए 101वां प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने महात्मा गांधी की विरासत का जश्न मनाते हुए स्मारक 5 यूरो के सिक्के का अनावरण किया? तो देखिए November महीने में यूनाइटेड किंगडम की सरकार ने 5 यूरो का एक सिक्का जारी किया, जिसमें महात्मा गांधी का फोटो आपको मिलेगा छपा हुआ, ठीक है। 102वां की हाल ही में किसके द्वारा लिखित पुस्तक the sage with two horns un unusual tales from mythology का अनावरण किया गया? तो देखिए ये जो पुस्तक है सुधा मूर्ति की है, ठीक है। सुधा मूर्ति ने एक पुस्तक लिखा है जिसका नाम है the sage with two horns unusual tales from mythology. और 103 प्रश्न की हाल ही में किसे युवा मामले और खेल मंत्रालय के द्वारा भूमि साहसिक के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने के लिए तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है? तो देखिए ये व्यक्ति आपके हैं प्रियंका मोहिते। देखिए यहाँ पे मैं आपको कुछ नाम बताने वाला हूँ जिन सभी को जो है क्या मिला है, तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार। तो ये जो है कई श्रेणियों में दिया जाता है, तो इस बार जो है ये भूमि साहसिक और हवाई साहसिक और जल साहसिक और लाइफ टाइम अचीवमेंट श्रेणी में दिया गया है। तो इसके विनर्स का नाम मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे जो प्रियंका मोहिते हैं, ठीक है, तो प्रियंका मोहिते का पूरा नाम है प्रियंका मंगेश मोहिते। इनको जो है भूमि साहसिक की श्रेणी में तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार दिया गया है। और जय प्रकाश कुमार को भूमि साहसिक, कर्नल अमित बिष्ट को भूमि साहसिक, शीतल को जो है भूमि साहसिक और श्रीकांत विश्वनाथन को जो है जल साहसिक और लेफ्टिनेंट कर्नल, कर्नल सर्वेश धड़वाल को हवाई साहसिक की श्रेणी में जो है तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2020 दिया गया है। साथ में जो आपकी जय किशन जी हैं इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट श्रेणी में तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है। तो इन सभी का नाम नोट कर लीजिए अगर आपको नंबर चाहिए एग्जाम में तो।
देखिए जो प्रियंका मोहिते हैं, ठीक है, तो प्रियंका 2020 तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय पुरस्कार के सात प्राप्तकर्ताओं में से एक हैं और 2021 के राष्ट्रीय खेल पुरस्कार के दौरान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इनको ये पुरस्कार जो है प्रदान किया था रिसेंटली, ठीक है। तो सातों के नाम मैंने बता दिए हैं, याद रखना आपका काम है, ठीक है। तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय पुरस्कार होता क्या है? देखिए उन्नीस सौ चौरानवे में राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार के रूप में स्थापित किया गया था इसको, तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार को। तो बाद में 2002 में इसका नाम बदलकर तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय पुरस्कार कर दिया गया। और देखिए जो तेंजिंग नोर्गे हैं ये कौन थे? देखिए तेंजिंग नोर्गे जो है इनको माउंट एवरेस्ट फतह करने वाले पहले व्यक्ति के रूप में जाना जाता है, ठीक है। और आपको बता दूं ये जो है जो आपका पुरस्कार है तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय पुरस्कार, तो ये भूमि, समुद्र और वायु पर साहसिक कार्य के क्षेत्र में सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार है जो अर्जुन पुरस्कार के बराबर है। तो यहाँ पे देखिए मैंने बताया भी था कि भूमि, समुद्र और वायु, ठीक है, भूमि साहसिक, जल साहसिक और हवाई साहसिक, ठीक है। तो इन तीन श्रेणियों में और साथ में लाइफ टाइम अचीवमेंट श्रेणी में ये पुरस्कार दिया गया इस बार। अगला कि हाल ही में किस राज्य की तेरह वर्षीय तजामुल इस्लाम ने भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए मिस्र के काहिरा में आयोजित विश्व किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप में अंडर चौदह आयु वर्ग में स्वर्ण पदक जीता। तो देखिए नवंबर महीने में जो कश्मीर की तजामुल इस्लाम है इन्होंने भारत का लीडरशिप करते हुए मिस्र के काहिरा में आयोजित विश्व किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप में अंडर चौदह आयु वर्ग में स्वर्ण पदक जीतकर भारत का जो है सिर गर्व से ऊंचा कर दिया था। देखिए आपको बता दूं जो भारत की तजामुल इस्लाम है जो कि कश्मीर से बिलोंग करती हैं, इन्होंने अर्जेंटीना की ललीना को हराकर जो है ये स्वर्ण पदक जीता था। अगला है कि मैक्सिको सिटी ग्रैंड प्रिक्स 2021 का खिताब किसने जीता? तो देखिए मैक्सिको सिटी ग्रैंड प्रिक्स 2021 का खिताब मैक्स वर्स्टापन ने जीता था। और एक सौ छवां की शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस यानी कि world science day for peace and development किस दिन मनाया जाता है? तो देखिए जो world science day for peace and development है ये 10 नवंबर को मनाया जाता है। और इस वर्ष का उत्सव जो है यानी कि 2021 का जो ये world science day for peace and development है ये जो है जलवायु तैयार समुदायों के निर्माण के महत्व को उजागर करेगा। एक सौ सातवां की international week of science and peace यानी कि विज्ञान और शांति का अंतर्राष्ट्रीय सप्ताह कब मनाया गया? तो देखिए विज्ञान और शांति का जो अंतर्राष्ट्रीय सप्ताह है ये 9 से 14 नवंबर तक मनाया गया है। अगला है कि किस खिलाड़ी को अक्टूबर 2021 के लिए ICC player of the month चुना गया? तो देखिए अक्टूबर 2021 के लिए ICC player of the month चुना गया आसिफ अली को। देखिए आसिफ अली पाकिस्तान के क्रिकेटर हैं और इनके साथ में जो है एक महिला क्रिकेटर हैं आयरलैंड की जिनका नाम है लॉरा डेलानी। तो इनको जो है अक्टूबर महीने के लिए ICC player of the month चुना गया। और यहाँ पे मैं आपको पूरी लिस्ट देता हूँ। देखिए ये जनवरी से लगाए अक्टूबर तक के ICC player of the month चुने गए मेल प्लेयर और फीमेल प्लेयर हैं क्रिकेट के, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लेके नोट कर लीजिएगा। और देखिए अगर आप आज का वीडियो देखेंगे 16 दिसंबर का, तो 16 दिसंबर के वीडियो मैंने जो है नवंबर महीने का भी, देखिए यहाँ पे अक्टूबर तक का है, तो नवंबर महीने के भी ICC player of the month का नाम बताया है, तो आप 16 दिसंबर 2021 का वीडियो भी देख लीजिएगा। एक सौ नौवां की भारत सरकार ने यंग इनोवेटर्स के लिए किस तारीख को मेंटरशिप प्रोग्राम लॉन्च किया? तो देखिए भारत सरकार ने 8 नवंबर 2021 को जो है यंग इनोवेटर्स के लिए मेंटरशिप प्रोग्राम को लॉन्च किया था। ये मेंटरशिप प्रोग्राम है क्या? देखिए ये मेंटरशिप प्रोग्राम जो है ये एक अखिल भारतीय योजना के तौर पर शुरू किया गया है, जिसमें जैव प्रौद्योगिकी विभाग यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा समर्थित हर जिले में स्टार कॉलेज की परिकल्पना की गई है। अगला कि हाल ही में किस मशहूर मलयालम अभिनेत्री का चौरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो देखिए ये मशहूर मलयालम अभिनेत्री आपकी हैं कोझिकोड शारदा, इनका चौरासी साल की उम्र में निधन हो गया हाल ही में। एक सौ ग्यारहवां की भारत और किस देश ने हाल ही में तकनीकी सहयोग और को और प्रगाढ़ बनाने के लिए नवाचार के क्षेत्र में एक द्विपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर किया? तो देखिए देश इजराइल है। अभी हाल ही में इजराइल ने जो है भारत के साथ तकनीकी सहयोग बढ़ाने के लिए और इसको और प्रगाढ़ बनाने के लिए साथ में नवाचार के क्षेत्र में एक द्विपक्षीय जो है समझौते पर हस्ताक्षर किया था। और एक सौ बारहवां की केंद्र सरकार ने हाल ही में किसे अगले नौसेना प्रमुख के रूप में नियुक्त किया? तो देखिए भारत के अगले यानी कि नए नौसेना चीफ बन गए हैं वाइस एडमिरल आर हरि कुमार, ठीक है। इन्होंने इस पद पर एडमिरल करमबीर का स्थान लिया है। तो करमबीर, करमबीर जी का जो कार्यकाल है समाप्त हो चुका है। वाइस एडमिरल आर हरि कुमार बन गए हैं इंडियन नेवी के चीफ। अगला कि अभी हाल ही में भारत ने अफगानिस्तान पर एनएसए स्तरीय शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है और इस शिखर सम्मेलन में कुल कितने देश शामिल हुए हैं? तो देखिए इसमें टोटल सात देश शामिल हुए थे इस एनएसए यानी कि देखिए एनएसए का मतलब हो गया राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, यानी कि नेशनल सिक्योरिटी जो एडवाइज़र होते हैं उनको एनएसए कहते हैं शॉर्ट में, और हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, ठीक है। तो देखिए भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है, ये प्रश्न बहुत बार पूछा चुका है। तो वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं अजीत डोभाल, इन्होंने इस सम्मेलन की अध्यक्षता की और इसमें जो है टोटल सात देशों में ईरान, रूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान के जो समकक्ष हैं अजीत डोभाल के, यानी कि जो वहाँ के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं, उन सभी ने पार्टिसिपेट किया था इसमें। एक सौ चौदहवां की भारतीय नौसेना को प्रोजेक्ट पचहत्तर के तहत चौथी स्कॉर्पियन पनडुब्बी सौंपी गई है, उसका क्या नाम है? तो देखिए भारतीय नौसेना को जो प्रोजेक्ट पचहत्तर के तहत चौथी स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी सौंपी गई है, इसका नाम वेला है, ठीक है।
और एक सौ पंद्रहवां है कि हाल ही में किसे दोबारा तीन साल की अवधि के लिए अंतर्राष्ट्रीय जिम्नास्टिक्स फेडरेशन के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो देखिए अभी हाल ही में जो आपके मोरी नारी वतनबे हैं, इनको जो है अंतर्राष्ट्रीय जिम्नास्टिक फेडरेशन के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है तीन साल की अवधि के लिए। एक सौ सोलहवां की ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स के पहले संस्करण में भारत तीस देशों में किस स्थान पर है? तो देखिए जो ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स है, इसके पहले संस्करण में भारत तीस देशों में अठारहवें स्थान पर है। और इस ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स में पहले स्थान पर नॉर्वे है, दूसरे स्थान पर न्यूजीलैंड है, तीसरे स्थान पर पुर्तगाल है, चौथे स्थान पर यूके है, पाँचवें स्थान पर ऑस्ट्रेलिया है, छब्बीसवें स्थान पर मैक्सिको है, सत्ताईसवें स्थान पर केन्या है, अट्ठाईसवें स्थान पर इंडोनेशिया है, उनतीसवें स्थान पर युगांडा है और इसमें सबसे आखिरी यानी कि तीसवें स्थान पर आपका ब्राज़ील है। और इस सूचकांक को किसने जारी किया है? इसको हार्म रिडक्शन कंसोर्टियम के द्वारा जारी किया गया था नवंबर महीने में। तो ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स को किसने जारी किया था? हार्म रिडक्शन कंसोर्टियम ने। और इस ग्लोबल ड्रग्स पॉलिसी इंडेक्स में देखिए ये पहली बार इसको जो है जारी किया गया था, पहला संस्करण था इसका, तो इसमें भारत अठारहवें स्थान पर है। अगला है कि पुरुषों के टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में तीन हज़ार रन बनाने वाले तीसरे क्रिकेटर कौन बने? तो देखिए पुरुषों के टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में तीन हज़ार रन बनाने वाले तीसरे क्रिकेटर बन गए हैं रोहित शर्मा जी। एक सौ अठारहवां की राष्ट्रीय शिक्षा दिवस यानी कि नेशनल एजुकेशन डे कब मनाया जाता है? तो देखिए राष्ट्रीय शिक्षा दिवस यानी कि नेशनल एजुकेशन डे को हम ग्यारह नवंबर को मनाते हैं। एक सौ उन्नीसवां की हाल ही में किस राज्य सरकार ने निर्माण कार्यों में लगे श्रमिकों की सहायता के लिए श्रमिक मित्र योजना शुरू की? तो देखिए श्रमिक मित्र योजना को शुरू किया है दिल्ली की सरकार ने। एक सौ बीसवां की अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला एक सौ एकवां सदस्य देश कौन बन गया है? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला एक सौ एकवां सदस्य देश आपका अमेरिका है। एक सौ इक्कीसवां है कि असम के गायक, संगीतकार, अभिनेता जुबिन गर्ग को किस बैंक ने असम राज्य के लिए अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो देखिए बंधन बैंक ने जो है जुबिन गर्ग को असम राज्य के लिए अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। और एक सौ बाईसवां है कि एमवे इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? तो देखिए एमवे इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं अमिताभ बच्चन जी। और सी I S F के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो देखिए सी I S F के नए प्रमुख बन गए हैं शील वर्धन सिंह, जिनका S S C G D का एग्जाम लगा हुआ है, वो उसको याद रखेंगे कि सी I S F के जो है यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स के जो नए प्रमुख बने हैं इनका नाम है शील वर्धन सिंह। एनडीआरएफ की बात हो रही है, एनडीआरएफ के नए डायरेक्टर जनरल यानी कि डीजी कौन बने? तो देखिए एनडीआरएफ के नए डायरेक्टर जनरल बन गए हैं अतुल करवाल जी।
और 125वां प्रश्न है कि हाल ही में नोवाक जोकोविच, जो कि सर्बिया के टेनिस प्लेयर हैं, इन्होंने फाइनल में भी हाल ही में रूस के किस खिलाड़ी को हराकर पेरिस फ्रांस में अपना छठवां पेरिस खिताब और रिकॉर्ड सैंतीसवां मास्टर खिताब जीता। तो देखिए आपको बता दूं, रूस के ये खिलाड़ी थे डेनिल मेदवेदेव, जिन्हों जिनको नोवाक जोकोविच ने हराया और छठवां पेरिस खिताब जीता। देखिए जो छठवां पेरिस खिताब था तो इसमें पुरुष एकल खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता डेनियल मेदवेदेव को हराकर। और इसमें जो डबल्स का खिताब है ये टिम पुट्ज और माइकल वीनस की जोड़ी ने पियरे ह्यूगस हर्बर्ट और निकोलस माहुत को हराकर जीता था। अगला प्रश्न है कि किस तिथि को अब हर साल जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाएगा। देखिए ये दिवस सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहली बार मनाया जाएगा इस बार। देखिए 15 नवंबर को हर साल जनजातीय गौरव दिवस मनाने की घोषणा की गई है, याद रखिएगा। और ये बिरसा मुंडा के सम्मान में मनाए जाने की घोषणा इसलिए की गई है। अगला है कि जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत किस स्थान पर है? तो देखिए जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत दसवें स्थान पर है। अगला है कि sunrise over Ayodhya nationhood in our times किसकी लिखी गई पुस्तक है? तो देखिए ये पुस्तक जो है सलमान खुर्शीद ने लिखा है, जो कि पूर्व केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं। याद रखिएगा sunrise over Ayodhya nationhood in our times, इसको लिखा है सलमान खुर्शीद ने। अगला है कि Nehru the debates that defined India नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो देखिए Nehru the debates that defined India पुस्तक को लिखा है त्रिपुर दमन सिंह और आदिल हुसैन ने। एक सौ तीसवां कि विश्व निमोनिया दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व निमोनिया दिवस को हम 12 नवंबर को मनाते हैं। अगला है कि लोक सेवा प्रसारण दिवस यानी कि पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे कब मनाया जाता है? तो देखिए लोक सेवा प्रसारण दिवस को 12 नवंबर को मनाया जाता है। और नेक्स्ट है कि हाल ही में किस देश के नोबेल पुरस्कार विजेता और पूर्व राष्ट्रपति एफ डब्ल्यू डी क्लार्क का निधन हो गया? तो देखिए जो आपकी एफ डब्ल्यू डी क्लार्क हैं ये जो है दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति थे, ये नोबेल पुरस्कार विनर भी थे, इसलिए इनका नाम इंपॉर्टेंट बन जाता है। याद रखिएगा जो आपके दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति जो कि एक नोबेल प्राइज विनर थे जिनका नाम था एफ डब्ल्यू डी क्लार्क, ये जो है अब इस दुनिया में नहीं रहे। अगला है कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के नए महानिदेशक कौन बने? तो देखिए अभी हाल ही में सत्यनारायण प्रधान को बनाया गया है नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का नया महानिदेशक, इसको याद रखिएगा। अगला है कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में पाकिस्तान के किस खिलाड़ी ने विराट कोहली का रिकॉर्ड तोड़कर सबसे कम पारियों में कितना टोटल 2500 रन बनाने का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है? तो देखिए ये रिकॉर्ड बाबर आजम ने किया है।
देखिए ताबड़तोड़ मैं इसलिए चलता हूँ क्योंकि स्पीड अच्छी रहेगी तो कम समय में आप अधिक जो है पढ़ाई कर लेंगे, ठीक है। तो टाइम इज़ वेरी वैल्यूबल, यानी कि समय की ही कीमत है। तो जब फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर बताते रहिएगा और जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए, उसके लिंक को तुरंत कॉपी करके सभी टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिए ताकि और लोग भी इस सेशन से जुड़ सकें। देखिए प्रश्न है कि भारत के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव यानी कि international film festival of India का जो बावनवां संस्करण है ये गोवा में कब आयोजित किया गया था? तो देखिए ये 20 नवंबर को आयोजित किया गया था और ये 20 नवंबर को शुरू हुआ था, 28 नवंबर तक चला था और इस साल इसका बावनवां संस्करण जो है आयोजित किया था, किया गया था गोवा में। अगला कि भारत के बहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? देखिए ग्रैंड मास्टर तो धड़ाधड़ बने हैं, तीन तीन grand master back to back बने हैं। तो देखिए अभी हाल ही में बहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं मित्रभा गुहा। देखिए जो मित्रभा गुहा है ये आपके जो है आपको बता दूं इन्होंने अभी हाल ही में अपना तीसरा जो जीएम नॉर्म है यानी कि ग्रैंड मास्टर बनने के लिए जो नॉर्म्स हैं कुछ, ठीक है, तो ये जो है ग्रैंड मास्टर निकोल सेडला के खिलाफ जीता और जो आपके भारत के मित्रभा गुहा हैं, ठीक है, इन्होंने दूसरा ग्रैंड मास्टर नाम बांग्लादेश में Sheikh Russel grand master tournament 2021 में हासिल किया था, ठीक है। तो ये बहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं मित्रभा गुहा। देखिए इनके पहले तीन ग्रैंड मास्टर और बने थे। उनहत्तरवें ग्रैंड मास्टर हर्षित राजा बने थे महाराष्ट्र के, सत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने थे तेलंगाना के राजा ऋत्विक और महाराष्ट्र के संकल्प गुप्ता इकहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने थे। और संकल्प गुप्ता के बारे में मैंने जो इस महीने का यानी कि नवंबर महीने का पार्ट वन था उसमें बताया था। एक सौ सैंतीसवां की games twenty four seven fantasy cricket platform My Eleven Circle ने किसे अपना नया ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है? तो देखिए मोहम्मद सिराज को जो है, जो आपका twenty four seven fantasy cricket platform My Eleven Circle है, इसने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अगला कि हाल ही में कौन दोबारा जापान के नए प्रधानमंत्री बने? देखिए जापान हमारा मित्र देश है, इसीलिए जापान के पीएम सीएम जो भी हैं सबका नाम याद रखो। तो फूमियो किशिदा जी जो है ये जापान के नए प्रधानमंत्री बने हैं, इसको आप याद रखिएगा। अगला है कि हाल ही में केंद्रीय आवास और शहरी मामलों और पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किस स्थान पर जो है स्थित महारानी लक्ष्मीबाई महिला कॉलेज में रानी लक्ष्मीबाई की प्रतिमा का अनावरण किया? तो देखिए नवंबर महीने में हिसार में हिसार में जो है हरदीप सिंह पुरी के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो है महारानी लक्ष्मीबाई महिला कॉलेज में रानी लक्ष्मीबाई की प्रतिमा का अनावरण किया गया था। एक सौ चालीसवां के हाल ही में जलवायु सहयोग के लिए किन दो देशों ने आपसी भू राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता के बावजूद 10 नवंबर 2021 को परस्पर सहयोग के लिए संयुक्त बयान जारी किया? तो देखिए अमेरिका और चीन, देखिए अमेरिका और चीन में बिल्कुल नहीं बनती है, आपको पता ही होगा, लेकिन फिर भी ये दोनों 10 नवंबर को जो है एक साथ आए और इन्होंने आपसी भू राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता के बावजूद जो है परस्पर सहयोग के लिए संयुक्त बयान जारी किया। किसके लिए? जलवायु सहयोग के लिए, ठीक है। इन्होंने कहा कि चलो ठीक है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है उससे सबको नुकसान हो रहा है और इसमें हमको साथ देना चाहिए एक दूसरे का। एक सौ इकतालीसवां कि भारत ने 10 नवंबर 2021 को कौन सा इलेक्ट्रिक वाहन जागरूकता वेब पोर्टल लॉन्च किया? तो देखिए भारत ने जो है 10 नवंबर 2021 को ई अमृत पोर्टल नाम का एक इलेक्ट्रिक वाहन जागरूकता वेब पोर्टल लॉन्च किया था। एक सौ बयालीसवां की नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के नए महानिदेशक कौन बने? तो देखिए नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के जो नए महानिदेशक बने हैं इनका नाम है सत्य। देखिए ये प्रश्न इसी वीडियो में रिपोर्ट हो चुका है क्योंकि अभी पिछले प्रश्न में मैंने ये नहीं बताया था कि इन्होंने इस पद पर किसका स्थान लिया है। तो सत्यनारायण प्रधान ने नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि एनसीबी के नए महानिदेशक के पद पर सत्यनारायण प्रधान ने जो है राकेश अस्थाना का स्थान लिया है। और अगला प्रश्न है कि विश्व रोगाणुरोधी जागरूकता सप्ताह को कब से कब तक मनाया जाता है? तो देखिए जो विश्व रोगाणुरोधी जागरूकता सप्ताह है ये 18 से 24 नवंबर तक मनाया जाता है और 2021 के लिए इसकी थीम रही स्प्रेड अवेयरनेस स्टॉप रेजिस्टेंस। अगला है कि हाल ही में लगभग 100 साल पहले किस स्थान से चुराई गई और हाल ही में कनाडा से मिली जो अन्नपूर्णा देवी की एक मूर्ति है, इसको, इस मूर्ति को वापस भारत में जो है लाया गया है। तो देखिए आपको बता दूँ, वाराणसी से चुराई गई 100 साल पहले जो है अन्नपूर्णा देवी की जो मूर्ति थी इसको वापस भारत को जो है भारत में लाया गया है और इसको बनारस में फिर से स्थापित किया गया है, ठीक है। तो ये कनाडा में चोरी होकर गया था और कनाडा से फिर वापस वापस जो है भारत में आ चुका है मूर्ति और वाराणसी में स्थापित भी हो चुका है। ये मूर्ति कुछ इस प्रकार से दिखता है, अन्नपूर्णा देवी की ये मूर्ति है। देखिए हाथ में ये बेलन ली हुई है, ठीक है। एक सौ पैंतालीसवां की हाल ही में किस देश के सेना प्रमुख जनरल प्रभु राम शर्मा को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा भारतीय सेना के जनरल की मानद रैंक से सम्मानित किया गया है? तो देखिए नेपाल के जो सेना प्रमुख हैं, ठीक है, जनरल प्रभु राम शर्मा, इनको भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भारतीय सेना के जनरल की मानद रैंक से जो है सम्मानित किया था नवंबर महीने में। देखिए एक परंपरा 1950 में शुरू हुई थी। ये परंपरा जो है ये थी भारत और नेपाल के बीच में मित्रता को कायम रखने की, ठीक है। तो नेपाल का जब भी कोई भी सेना प्रमुख भारत आता है तो उसको भारतीय सेना के जनरल की मानद रैंक से सम्मानित किया जाता है। और जस्ट इसका अपोजिट है, अगर भारतीय सेना का चीफ अगर नेपाल जाता है तो नेपाल भी यही सम्मान देता है भारतीय सेना के चीफ को, ठीक है। तो नेपाल ने पिछले साल नवंबर में काठमांडू की अपनी यात्रा के दौरान भारतीय सेना के जो प्रमुख थे उस समय मनोज मुकुंद नरवणे, इनको नेपाल के सेना के जनरल की मानद रैंक दी थी। तो पिछले साल जो है नरवणे जी को मिला था, इस बार नेपाल के जो सेना के चीफ आए थे जिनका नाम क्या है, जिनका नाम है जनरल प्रभु राम शर्मा, तो इनको यही सम्मान यानी कि भारतीय सेना के जनरल के रैंक से जो है सम्मानित किया भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने।
अगला ही राज्यसभा के महासचिव कौन बने? तो देखिए राज्यसभा के नए महासचिव बने हैं प्रमोद चंद्र मोदी यानी कि पीसी मोदी, और इन्होंने पी पी के रामाचार्युलू का स्थान लिया इस पद पर। अगला कि खुदरा मुद्रास्फीति अक्टूबर महीने में बढ़कर कितनी हो गई थी? तो देखिए जो खुदरा मुद्रास्फीति है ये अक्टूबर महीने में बढ़कर चार दशमलव चार आठ परसेंट हो गई थी। अगला कि unshackling India hard truth and clear choice for economic revival नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो देखिए ये पुस्तक अजय छिब्बर और सलमान अनीस सोज ने मिलकर लिखा है। फिर से सुनिए, unshackling India hard truth and clear choice for economic revival revival को लिखा है अजय छिब्बर और सलमान अनीस सोज ने मिलकर। एक सौ उनचासवां की हाल ही में किसे संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम के सद्भावना राजदूत के रूप में नामित किया गया है? तो देखिए अभी हाल ही में डेनियल ब्रुहल को जो है संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम के सद्भावना राजदूत के रूप में नामित किया गया है। एक सौ पचासवां प्रश्न की भारतीय नौसेना की प्रोजेक्ट पचहत्तर यार्ड one one eight seven eight की जो चौथी स्कॉर्पियन श्रेणी की जो पनडुब्बी है इसका क्या नाम है जिसे फ्रांस के सहयोग से मझगांव डाक शिप बिल्डर्स लिमिटेड ने निर्मित किया है? तो देखिए इसका नाम है I N S वेला। याद रखिएगा भारतीय नौसेना के प्रोजेक्ट पचहत्तर यार्ड one one eight seven eight की जो चौथी स्कॉर्पियन श्रेणी का पनडुब्बी है इसका नाम क्या है? I N S वेला है, जिसको फ्रांस के सहयोग से मझगांव डाक शिप बिल्डर्स लिमिटेड ने विकसित किया है। तो ये चौथा था, इसके पहले तीन जो है ये मिल चुके हैं। देखिए वर्तमान में छह पनडुब्बियों में से प्रोजेक्ट पचहत्तर के तहत तीन पनडुब्बियां जो भारत को मिली हैं भारतीय नौसेना को, इसका नाम है I N S Karanj, I N S Kalvari और I N S Khanderi. अगला कि हाल ही में किस संगठन के पूर्व उपाध्यक्ष आनंद शंकर पांड्या का निधन हो गया? तो देखिए आनंद शंकर पांड्या जो है ये विश्व हिंदू परिषद के पूर्व उपाध्यक्ष रह चुके हैं। अगला कि हाल ही में किस राज्य के वायनाड जिले में नोरो वायरस के पहले मामले की पुष्टि हुई? तो देखिए जो केरल राज्य है उसके वायनाड जिले में नोरो वायरस के पहले मामले की पुष्टि हुई थी नवंबर महीने में। एक सौ तिरपनवा की हाल ही में किस राज्य में स्थित भद्राचलम को आईआरसीटीसी की रामायण सर्किट ट्रेन में एक गंतव्य के रूप में जोड़ा गया? तो देखिए जो ये भद्राचलम प्लेस है ये तेलंगाना में स्थित है और ये भद्राचलम जो है ये श्री सीता रामचंद्र स्वामी का मंदिर का घर है। एक सौ चौवनवा की बर्मिंघम 2022 राष्ट्रमंडल खेलों में किस नए खेल को जो है शामिल किया गया है? तो देखिए जो कॉमनवेल्थ गेम यानी कि राष्ट्रमंडल खेल होने वाला है बर्मिंघम में 2022 में, तो इसमें महिला क्रिकेट को जोड़ा गया है। और आपको बता दूं जो 2022 का कॉमनवेल्थ गेम होगा, राष्ट्रमंडल खेल होगा बर्मिंघम में जो कि आयोजित किया जाएगा, तो ये जो है 28 जुलाई 2022 को शुरू होगा, ये 8 अगस्त 2022 तक चलेगा। इसका मोटो होगा गेम्स फॉर एवरीवन। इसका मेन प्लेस होगा, वेन्यू होगा अलेक्जेंडर स्टेडियम और इसमें जो है टोटल लगभग पाँच हज़ार चौवन एथलीट पार्टिसिपेट करेंगे।
अगला कि हाल ही में National Payment Corporation of India यानी कि एनपीसीआई की जो सहायक कंपनी है भारत बिल पे लिमिटेड, इसने बीमाकर्ताओं के ग्राहकों को अपनी प्रमुख पेशकश जिसका नाम है क्लिप क्लिक पे, ठीक है, तो क्लिक पे प्रदान करने के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो देखिए एनपीसीआई की सहायक company Bharat bill pay limited ने बीमाकर्ताओं को ग्राहकों को अपने प्रमुख पेशकश क्लिक पे प्रदान करने के लिए आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस के साथ एक समझौता किया था नवंबर महीने में। अगला है कि हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने किस क्रेडिट कार्ड जारीकर्ता कंपनी पर नए ग्राहकों को जोड़ने के लिए तत्काल प्रभाव से लगाए गए प्रतिबंधों को हटा दिया है? तो देखिए ये कंपनी है Diners Club International Limited. Next है कि नवंबर 2021 में किसने राज्यपालों और उपराज्यपालों के इक्यावनवें सम्मेलन को संबोधित किया? तो देखिए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने नवंबर महीने में राज्यपालों और उपराज्यपालों के इक्यावनवें सम्मेलन को संबोधित किया था। देखिए ये इक्यावनवां सम्मेलन था जो कि इस साल आयोजित किया गया। इससे पहले जो पचासवां सम्मेलन था 2019 में आयोजित किया गया था, बीच में आयोजन नहीं हुआ था कोरोना के कारण। अगला है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने सड़क सुरक्षा पहल रक्षक को शुरू किया? तो देखिए सड़क सुरक्षा पहल रक्षक को शुरू किया गया है ओडिशा सरकार के द्वारा। अगला है कि हाल ही में किस ब्यूटी और fashion e commerce platform company की सीईओ और संस्थापक फाल्गुनी नायर का नायर जो है ये भारत की सबसे अमीर सेल्फ मेड महिला बन गई हैं। तो देखिए एक कंपनी है नायका, ठीक है, तो नायका क्या है? ब्यूटी और fashion e commerce platform company है और इसकी जो सीईओ और संस्थापक हैं फाल्गुनी नायर, ये भारत की सबसे अमीर सेल्फ मेड महिला बन गई हैं और इनका नाम मैं आपको बता दूँ 200 परसेंट गारंटी के साथ एग्जाम में बिल्कुल छपा मिलेगा ये प्रश्न, ठीक है। एक सौ साठवां की हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा और एलोन मस्क के स्वामित्व वाली निजी रॉकेट कंपनी स्पेस एक्स ने 10 नवंबर 2021 को क्रू थ्री मिशन लॉन्च किया है और जो क्रू थ्री मिशन है इसमें भारतीय मूल के नासा के किस अंतरिक्ष यात्री को जो है इसके मिशन कमांडर के रूप में शामिल किया गया है। तो देखिए इनका नाम है राजा चारी, नाम याद रखिएगा, एग्जाम में पेपर में छपा वो मिलेगा ये प्रश्न बिल्कुल। एक सौ इकसठवां की भारत की पहली शारीरिक राष्ट्रीय योगासन चैंपियन का आयोजन जो है, चैंपियनशिप का जो आयोजन है ये 11 से 13 नवंबर तक ओडिशा में किस स्थान पर किया गया था? तो देखिए भारत की जो पहली शारीरिक राष्ट्रीय योगासन चैंपियनशिप थी यानी कि फिजिकल नेशनल योगासन चैंपियनशिप थी, इसका आयोजन ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर में किया गया था 11 से 13 नवंबर तक।
अगला कि हाल ही में किस टीम ने ICC T twenty world cup में न्यूजीलैंड को आठ विकेट से हराकर अपना पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 जीत लिया है? तो देखिए ये टीम आपकी ऑस्ट्रेलिया की थी। ऑस्ट्रेलिया ने जो है न्यूजीलैंड को आठ विकेट से हराकर अपना पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 जीता। इसको नोट कर लीजिएगा क्योंकि देखिए टी ट्वेंटी जो है ये काफ़ी चर्चा का विषय बना हुआ था। तो ऑस्ट्रेलिया इस बार का विनर रहा है। न्यूजीलैंड को इसने आठ विकेट से हराकर जो है ICC T twenty world cup जीता। और यहाँ पे मैं आपको कुछ बताने जा रहा हूँ 2007 से अब तक किसने किसने जो है कब कब जो है किस साल चैंपियनशिप जीती। देखिए 2007 में जो आपका आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप आयोजित किया गया था तो साथ में जो है भारत ने इसको जीता था। फिर नौ में भी नौ में पाकिस्तान विजयी हुआ। फिर दस वाला जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप था इसको इंग्लैंड ने जीता। बारह में वेस्ट इंडीज विनर रहा था, चौदह में श्रीलंका, सोलह में वेस्ट इंडीज और 2021 में कौन विनर रहा? 2021 में ऑस्ट्रेलिया ने जीता टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। तो इसको नोट कर लीजिएगा आप। और एक सौ तिरसठवां प्रश्न आपका है कि हाल ही में किस पूर्व खिलाड़ी को राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी का अगला प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो देखिए वी वी एस लक्ष्मण को राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी का जो है नया चीफ बनाया गया है। इससे पहले जो राहुल द्रविड़ हैं ये राष्ट्रीय क्रिकेट अकेडमी के प्रमुख थे, लेकिन इनके भारतीय टीम, इनको जो है भारतीय टीम का यानी कि राहुल द्रविड़ को इंडियन टीम का हेड कोच बना दिया गया था, तो इसलिए ये पद खाली हो गया था। अभी दो चीज़ याद कर लीजिए कि वी वी एस लक्ष्मण राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी के नए प्रमुख बन गए हैं और जो आपके राहुल द्रविड़ हैं ये इंडियन क्रिकेट टीम के हेड कोच हैं। और एक सौ चौंसठवां देखिए अगला प्रश्न हमारा है कि संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2022 जो होने वाला है, जिसको कॉप 27 भी आप कह सकते हैं, तो इसकी मेजबानी किस देश को प्रदान की गई है? देखिए जो कॉप 27 होगा इसका जो मेजबान होगा ये मिस्र होगा, और इसके बाद जो कॉप 28 होगा, ठीक है, तो कॉप 28 का आयोजन 2023 में कौन करेगा? संयुक्त अरब अमीरात करेगा। तो इन दोनों देशों का नाम रखिएगा, नए नए आयोजक हैं जो, ठीक है। देखिए आपको बता दूं जो आपका 2021 में कॉप 26 जो आयोजित किया गया था, ठीक है, तो यानी कि इसको हम कह सकते हैं United Nations climate change conference 2021 जो आयोजित किया गया था, ये 31 अक्टूबर से 12 नवंबर तक चला था। और ये जो है आपका यूनाइटेड किंगडम के स्कॉटलैंड के ग्लासगो में आयोजित किया गया था। तो यहाँ पे तीन कॉन्फ्रेंसेस के बारे में मैंने बता दिया। जो कॉप 26 है ये आपका जो है यूके के स्कॉटलैंड के ग्लासगो में आयोजित किया गया था। कॉप 27 जो है मिस्र में आयोजित होगा और कॉप 28 जो होगा ये आपका यूनाइटेड अरब अमीरात में आयोजित होगा।
अगला है कि बाल दिवस यानी कि चिल्ड्रंस डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चौदह नवंबर को, चाचा नेहरू के याद में, <laughs> सबको पता होगा। अगला है कि विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व मधुमेह दिवस को हम चौदह नवंबर को ही मनाते हैं, क्योंकि चाचा नेहरू ने बहुत मिठाइयाँ खिला दी थी चौदह नवंबर को, तो सबको जो है डायबिटीज़ हो गया। ये एक ट्रिक है, बाकी मैं किसी बुराई नहीं कर रहा हूँ। हमारे देश के आदरणीय सम्माननीय भारत के पहले पीएम थे नेहरू जी, ठीक है। तो एक ट्रिक थी, चौदह नवंबर को याद रखिएगा विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है। विश्व मधुमेह दिवस जो है 2021 से 23 का विषय आपका है डायबिटीज़ केयर तक पहुंच, ठीक है, इसको याद रखिएगा। और अगला है कि हाल ही में किसे पाँच साल की अवधि के लिए अंतर्राष्ट्रीय विधि आयोग यानी कि इंटरनेशनल लॉ कमीशन के लिए चुना गया है? तो देखिए अगले पाँच साल की अवधि के लिए विमल पटेल को अंतर्राष्ट्रीय विधि आयोग यानी कि इंटरनेशनल लॉ कमीशन के लिए चुना गया है। इनका जो पाँच साल का कार्यकाल होगा ये एक जनवरी 2023 से शुरू होगा। और अगला है कि हाल ही में किस स्थान पर स्थित हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर रानी कमलापति स्टेशन कर दिया गया? तो देखिए जो हबीबगंज रेलवे स्टेशन है ये आपका भोपाल में स्थित था और अब ये रानी कमलापति रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाएगा। अगला है कि हॉकी पुरुष जूनियर विश्व कप 2021 के लिए किस खिलाड़ी को भारतीय टीम का कप्तान बनाया गया है? तो देखिए हॉकी पुरुष जूनियर विश्व कप 2021 के लिए विवेक सागर प्रसाद को जो है भारतीय टीम का कप्तान बनाया गया है। नेक्स्ट है कि भारत के किस राज्य में 15 से 19 नवंबर 2021 तक इनोवेटर्स और स्टार्टअप्स के लिए इंडिया टेक्नोप्रेन्योरशिप सीरीज का आयोजन किया गया? तो देखिए आपको बता दूं भारत का ये राज्य केरल है। केरल में 15 से 19 नवंबर तक जो है इनोवेटर्स और स्टार्टअप्स के लिए इंडिया टेक्नोप्रेन्योरशिप सीरीज का जो आयोजन किया गया था। एक सौ बहत्तरवां की राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए राष्ट्रीय प्रेस दिवस को हम 16 नवंबर को मनाते हैं। और एक सौ तिहत्तरवां की अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस यानी कि इंटरनेशनल डे फॉर टॉलरेंस कब मनाया जाता है? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस को हम 16 नवंबर को मनाते हैं। ऑडिट दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑडिट दिवस को हम 16 नवंबर को ही मनाते हैं। और इस वर्ष पहला सीएजी कार्यालय परिसर में ऑडिट दिवस मनाया गया, यानी कि ऑडिट दिवस को जो है पहली बार इस साल 16 नवंबर को मनाया गया है। और नेक्स्ट है कि हाल ही में कैसरे हिंद को किस राज्य की राज्य की तितली घोषित किया गया? अगर आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं, अगर आप खास तौर से बिहार दरोगा वगैरह वगैरह का एग्जाम लगा हुआ है और बहुत सारे एग्जामिनेशन लगे हुए हैं तो उनमें बैठने जा रहे हैं, तो आप देखिएगा पेपर में ये प्रश्न आपको छपा मिलेगा, उस समय आप मुस्कुराएंगे मेरा नाम लेकर, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश की राजकीय तितली बनाया गया है कैसरे हिंद नाम की एक तितली को।
अगला है कि किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी को प्लेटो फुटवियर ब्रांड ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो देखिए राहुल द्रविड़ को प्लेटो फुटवियर ब्रांड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। नेक्स्ट है कि हिंदी की किस प्रख्यात लेखिका का 90 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो देखिए हिंदी की एक प्रख्यात लेखिका थी मन्नू भंडारी, इनका निधन हो गया है 90 साल की उम्र में। नेक्स्ट है कि हाल ही में कोलंबिया के एक पूरे शहर का सफाया करने वाला कौन सा ज्वालामुखी फिर से सक्रिय हो गया? तो देखिए कोलंबिया में एक ज्वालामुखी है नेवाडो डेल रुइज, ठीक है, ये बहुत ही उग्र रूप से जो है फटा था और ये फिर से जो है सक्रिय हो गया है। इसके पहले इसने बहुत तबाही मचाई थी, बहुत सारे लोगों की जान चली गई थी। नेक्स्ट है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने रक्षा सचिव, गृह सचिव और रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी कि रा के सचिव, साथ में आईबी के सचिव, सॉरी खुफिया ब्यूरो आईबी के निदेशक के कार्यकाल को कितने साल तक बढ़ाने के संबंध में एक गजट अधिसूचना जारी की थी? तो देखिए टोटल दो सालों तक जो है इनका कार्यकाल बढ़ाने के लिए एक गजट अधिसूचना नवंबर महीने में जारी की गई थी। एक सौ अस्सीवां की भारत के पहले समलैंगिक जज कौन बने? तो देखिए भारत के पहले समलैंगिक जज बन गए हैं सौरभ कृपाल जी। इनको सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने दिल्ली हाई कोर्ट का जज बनाने का फैसला किया था नवंबर महीने में। एक सौ इक्यासीवां की हाल ही में भारत सरकार ने सुशासन को बढ़ावा देने के लिए मंत्रिपरिषद के सभी सतहत्तर मंत्रियों को कितने समूहों में बांट दिया? तो देखिए आठ समूहों में जो है टोटल मंत्रिपरिषद के सभी सतहत्तर मंत्रियों को बांट दिया गया था नवंबर महीने में। अगला है कि हाल ही में किस देश ने अमेरिका को पछाड़कर वैश्विक धन में वृद्धि कर शीर्ष स्थान हासिल किया? तो देखिए ये देश आपका चीन यानी कि चाइना है। चाइना जो है दुनिया का सबसे अमीर देश बन चुका है, ऐसा बताया है दुनिया भर के देशों की बैलेंस शीट पर नज़र रखने वाली management consultant McKinsey and company की अनुसंधान शाखा की रिपोर्ट ने, ठीक है। अगला है कि हाल ही में किस प्रख्यात इतिहासकार, वक्ता और महाराष्ट्र के प्रसिद्ध लेखक का निधन हो गया? तो देखिए इनका नाम था बलवंत मोरेश्वर पुरंदरे। इनको बाबा साहब पुरंदरे के नाम से जो है जाना जाता था। तो ये जो एक महाराष्ट्र के जो है एक प्रख्यात इतिहासकार, वक्ता और महाराष्ट्र के जो है एक प्रसिद्ध लेखक थे। अगला कि ब्राजील ग्रैंड प्रिक्स 2021 किसने जीता? तो देखिए Brazil grand prix 2021 formula one race को लुइस हैमिल्टन ने जीता था। अगला है कि राष्ट्रीय मिर्गी दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय मिर्गी दिवस को हम 17 नवंबर को मनाते हैं। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस कब मनाया जाता है? तो आप एक छात्र यानी कि स्टूडेंट हैं, आपको पता होना चाहिए कि 17 नवंबर को आपका दिन है, यानी कि 17 नवंबर को इंटरनेशनल स्टूडेंट डे मनाते हैं।
अगला है कि हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने ज्ञान परिवर्तन के लिए नवाचार, उद्यमिता, विज्ञान, प्रौद्योगिकी, अनुसंधान और कौशल पर जोर देने के लिए ज्ञान एप्लीकेशन को लॉन्च किया? तो देखिए नितिन एडकरी ने, नितिन गडकरी ने, सॉरी, नितिन गडकरी ने जो है इस ज्ञान ऐप को लॉन्च किया था नवंबर महीने में। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस देश ने भारत की वायु रक्षा क्षमताओं को बढ़ावा देने के लिए भारत को एस फोर हंड्रेड मिसाइल प्रणाली की डिलीवरी शुरू कर दी है? देखिए भारत जो है ये रूस से खरीद रहा है एस फोर हंड्रेड मिसाइल प्रणाली, ठीक है, जो कि कुछ इस प्रकार से दिखता है और इसकी डिलीवरी भारत को मिलनी शुरू हो गई है। अगला कि हाल ही में दिल्ली में स्थित रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान का नाम किसके नाम पर रखने की घोषणा की गई है? तो देखिए दिल्ली में स्थित जो आपका रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान है ये अब जो है भारत के पूर्व रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर के नाम से जाना जाएगा। अगला है कि विश्व सीओपीडी दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व सीओपीडी दिवस यानी कि world chronic obstructive pulmonary disease day को हम मनाते हैं नवंबर महीने के तीसरे बुधवार को। और देखिए नवंबर महीने का तीसरा बुधवार इस बार 17 नवंबर को पड़ा था, तो 17 नवंबर को ये दिवस मनाया गया और इसकी थीम रही healthy lungs never more important. अगला है कि हाल ही में किसे आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया? तो देखिए आईसीसी हॉल ऑफ फेम में जो है महिला जयवर्धने, शान पोलाक और जेनेट ब्रिटिन, इन तीनों को शामिल किया गया आईसीसी हॉल ऑफ फेम में। अगला है कि हाल ही में किस स्थान पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बयासीवें अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन का उद्घाटन किया था? तो देखिए ये प्लेस था शिमला, यानी कि हिमाचल प्रदेश के शिमला में बयासीवें अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन का उद्घाटन पीएम मोदी ने किया था। इस सम्मेलन की अध्यक्षता जो है लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला ने की थी। अगला है कि हाल ही में किसने citizen Tele Law mobile application launch किया? तो देखिए सिटीजन टेलीलॉ मोबाइल एप्लीकेशन को किरण रिजिजू ने लॉन्च किया था नवंबर महीने में। नेक्स्ट है कि किस तमिल फिल्म को बावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में गोवा में भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया था? तो देखिए ये फिल्म आपकी थी तमिल फिल्म कुंज कुझंगल, ठीक है। तो कुझंगल को बावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में गोवा में भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया था। यह ऑस्कर के लिए नॉमिनेट भी है। और नेक्स्ट है कि हाल ही में किसे राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी का यानी कि नेशनल क्रिकेट एकेडमी का नया चीफ बनाया गया? तो देखिए वी बी एस लक्ष्मण को राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी का नया चीफ बनाया गया है। नेक्स्ट है कि I Q air वायु गुणवत्ता सूचकांक 2021 में किस शहर को दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर घोषित किया गया है? तो देखिए I Q air वायु गुणवत्ता सूचकांक 2021 में दिल्ली को दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर घोषित किया गया है।
उसके बाद फिर दिल्ली के बाद लाहौर का स्थान आता है। लाहौर कहाँ पे स्थित है सबको पता है, पाकिस्तान, ठीक है। फिर सोफिया, बुल्गारिया का सोफिया शहर आता है। फिर भारत के कोलकाता शहर को चौथे स्थान पर रखा गया है दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों में। और क्रोएशिया का जो आपका जाग्रेब शहर है ये पाँचवें स्थान पर है। भारत का मुंबई छठवें, सर्बिया का बेलग्रेड सातवें, चीन का चेंगदू आठवें और उत्तरी मैसिडोनिया का स्कोपिए शहर नौवें और पोलैंड का क्रकाउ शहर जो है ये आपका दसवें स्थान पर है दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों में। अगला कि भारत ने अभी हाल ही में अंटार्कटिका के लिए अपना कौन सा अभियान शुरू किया? तो देखिए November महीने में इकतालीसवां वैज्ञानिक अभियान शुरू किया था अंटार्कटिका के लिए भारत ने। देखिए भारत का ये इकतालीसवां अभियान मैत्री और भारती में स्थापित लाइफ सपोर्ट सिस्टम के संचालन और रख रखाव के लिए ईंधन, भोजन के साथ साथ विभिन्न प्रावधानों और पुर्जों की वार्षिक आपूर्ति भी करे। और अगला है कि तेलंगाना की किस गांव को दुनिया का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव चुना गया है? तो देखिए तेलंगाना का ये गांव है पोचमपल्ली, इनको दुनिया का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव चुना गया है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट कर लीजिएगा। अगला कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने अपने बयान में ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए वर्ष 2030 तक दुनिया को मीथेन उत्सर्जन में कितने प्रतिशत की कटौती करने का लक्ष्य जरूर हासिल कर लेना चाहिए, ऐसा स्टेटमेंट दिया था November महीने में। तो देखिए आपको बता दूं अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने जो है ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए वर्ष 2030 तक पूरी दुनिया को कहा था कि कम से कम आप 30% जो है मीथेन का उत्सर्जन है इसको कम कीजिए, ठीक है। और दो सौवां प्रश्न है कि कर्नाटक की सरकार ने किस दिवंगत एक्टर को मरणोपरांत कर्नाटक रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो देखिए पुनीत राजकुमार को कर्नाटक रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है मरणोपरांत। तो देखिए आगे के प्रश्नों को हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, 201 से लगाए 300 तक। तो बने रहिए इस चैनल पे और दोस्तों को बताइए कि सर ने नया चैनल बनाया है, नए चैनल पे बढ़ा रहे हैं। तो मिलते हैं जल्द ही। जय हिंद, जय भारत।